Federation of veterans association के सभी साथियों को नमस्कार, जय हिंद। हम सभी जानते हैं कि 9 अप्रैल 2023 को पहली बार जवानों और JCOS के संगठनों के फेडरेशन का गठन किया गया। करीब 100 से अधिक संगठनों के लाखों सदस्यों की सहमति रही और उद्देश्य था सब मिलकर आवाज़ बुलंद करें। लाखों पूर्व सैनिकों और वीर नारियों के कल्याण के पवित्र उद्देश्य को सामने रखकर आगे बढ़ने का निर्णय लिया गया। एक तदर्थ कमेटी के माध्यम से फेडरेशन को एक सुदृढ़ स्वरूप प्रदान करने का जिम्मा सौंपा गया। हर नए काम को पूरा करने के लिए कई चुनौतियों का भी सामना करना पड़ता है, जो इस कमेटी को भी करना पड़ रहा है। पर दुर्भाग्य तो यह है कि जिन पूर्व सैनिक साथियों का रत्ती भर भी सहयोग नहीं है, ना सहयोग रहा है, वो फेडरेशन की कमेटी, कार्यप्रणाली और उसकी निष्ठा पर अनर्गल सवालिया निशान खड़ा कर स्वयं को श्रेष्ठ प्रमाणित करने का पत्र देते हुए अपना आधिपत्य फेडरेशन पे जमाना चाहते हैं। उनको पूर्व सैनिक परिवारों की समस्याओं के समाधान में कोई रुचि नहीं है। कुछ लोगों को अपने आप को स्टेट का प्रधान स्थापित करना है, कुछ को पूर्व सैनिकों के कंधे पर चढ़कर राजनीति चमकाना है, कुछ को अपना व्यवसाय बढ़ाना है, तो कुछ को मीडिया में अपना चेहरा दिखाना है। साथियों, इस काम के लिए तो आपने फेडरेशन नहीं बनाया था। जाहिर है जब तक मेजोरिटी चाहेगी शायद ऐसे लोगों के मंसूबे पूरा करने की इजाज़त ये मंच देगा भी नहीं। हमारे विधान के बारे में बताना चाहूँगा, एक पवित्र उद्देश्यों का इसमें समावेश किया गया है। फेडरेशन से जुड़ने वाले सभी संगठनों को समाधान भागीदारी दी गई है, समान समान। सुदृढ़ विधान है, पारदर्शिता है, किसी को भी मनमानी नहीं करने की पाबंदी है उसमें। पारदर्शी लेखा जोखा का प्रावधान किया गया है, समय पर मीटिंग का प्रावधान है, समय पर चुनाव का प्रावधान है। किसी भी स्टेट से एक प्रधान नहीं बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टेट के सभी संगठनों के प्रधान और एक डेलीगेट के साथ गवर्निंग काउंसिल का नेतृत्व उसमें शामिल है। आम सहमति से निर्णय लेने का प्रावधान है। स्टेट लेवल पर सामंजस्य स्थापित करने के लिए समन्वयों का प्रावधान है। अगर ये प्रावधान किसी को भी गलत लग रहे हैं तो कृपया हमें बताएं। मैं स्वयं और काउंसिल आपके प्रति आभारी रहेंगे, अन्यथा जाहिर है आप इस आंदोलन को कमजोर करना चाहते हैं।
कुछ साथियों द्वारा अनुचित शर्तों के साथ दबाव बनाकर फेडरेशन को कब्जाने के प्रयास किए गए। उनकी बात नहीं मानने पर अलग से फेडरेशन बनाने की धमकियां भी दी गई। गुमराह करने के बहाने देखें जो दूसरे लोगों को क्या कह रहे हैं, हमारी बात नहीं सुनी जाती, चंदा हड़पा जा रहा है, हमें अपमानित किया जाता है, फेडरेशन की काउंसिल में अयोग्य लोगों का जमावड़ा है, अध्यक्ष कमजोर है, उसने यसमैन लोगों को काउंसिल में लिया हुआ है, आंदोलन को कमजोर कर दिया गया है। इस प्रकार के मिथ्या आरोपों के वीडियो और व्हाट्सएप पोस्ट प्रसारित कर आम पूर्व सैनिकों और संगठनों को भ्रमित किया जा रहा है। इनसे सावधान रहिए। फेडरेशन के बैनर तले लाखों पूर्व सैनिक जवानों द्वारा चलाए जा रहे लंबे आंदोलन को फेल करने की मंशा से पिछले दिनों में लास्ट मोमेंट पर फेडरेशन द्वारा दी गई कॉल को कैंसिल हो जाने का दुष्प्रचार तक किया गया। आखिर ये क्यों आंदोलन को कमजोर करने पर आमादा है? इस पर हमें गंभीरता से विचार करने की आवश्यकता है। जिन संगठनों को फेडरेशन के गठन की जानकारी देरी से प्राप्त हुई, वो इस प्रकार के दुष्प्रचार से असमंजस में है, जो पूर्व सैनिकों की एकता के लिए एक बड़ी बाधा है। पहले से ही फेडरेशन से अलग काम कर रहे कुछ संगठन और नए बन रहे महत्वाकांक्षी समूह अपने आंदोलन को कमजोर करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। जागरूक रहने की सख्त जरूरत है। साथियों, फेडरेशन से जुड़ने के लिए करीब 130 संगठनों के प्रस्ताव हमें प्राप्त हुए हैं, जिनको एफिलिएशन प्रदान करने की प्रक्रिया चल रही है। जो संगठन हमारे बायलॉज की शर्तों को पूरा नहीं करते और विधान का सम्मान नहीं करते, उनको फेडरेशन की संबद्धता नहीं दी जा सकती। हमें प्राप्त समर्थन पत्रों के आधार पर एक रफ सूची तैयार की गई, जिसका एक व्हाट्सएप ग्रुप भी चल रहा है और एफिलिएशन की प्रक्रिया पूरी होते ही जो संगठन मापदंड पूरा नहीं करते हैं उनको सूची से बाहर किया जाएगा और फाइनल सूची जारी कर दी जाएगी।